Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान पटवार भर्ती परीक्षा 2020 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार दोस्तों मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपने दो मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज अपना इसमें तीसरा नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों टोटल 150 प्रश्नों को इसमें शामिल किया गया है परीक्षा के पैटर्न के अनुसार। दोस्तों अगर आपने पिछले दो मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो वो जरूर देख लें और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में दोस्तों शेयर जरूर करें। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं पहला प्रश्न। यहाँ पे देखिए दोस्तों, 30 दिसंबर 2019 को जारी आईएसएफआर रिपोर्ट के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कर नीचे दिए गए कूट की मदद से सही उत्तर का चयन करना है। ठीक है, ये दोस्तों वनों की रिपोर्ट है आईएसएफआर के अनुसार, जो 30 दिसंबर 2019 को जारी की गई थी। अब यहाँ पे देखिए, उपयुक्त कथनों में से कौन सा या कौन से कथन है वो सही नहीं है। ठीक है, कौन सा कथन है वो सही नहीं है, उसका उत्तर अपने को कूट भाषा में देना है। तो यहाँ पे देखिए, वन आच्छादित क्षेत्र के मामले में आंध्र प्रदेश प्रथम स्थान पर है। बिल्कुल सही है दोस्तों, आंध्र प्रदेश है ये प्रथम स्थान पर, अरुणाचल प्रदेश द्वितीय स्थान पर और छत्तीसगढ़ है वो दोस्तों तीसरे स्थान पर इसमें आता है। ठीक है, इस रिपोर्ट के अनुसार। आगे देखिए दूसरा नंबर, देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र के अनुपात में वन आच्छादित क्षेत्र में प्रतिशत के हिसाब से वृद्धि के मामले में मिजोरम शीर्ष स्थान पर रहा है। तो दोस्तों बिल्कुल सही है, मिजोरम है ये इसमें शीर्ष स्थान, मिजोरम शीर्ष स्थान पर रहा है इस मामले में। तीसरा देखिए, देश में कच्छ वनस्पति वाला क्षेत्र पाँच हजार आठ सौ नवासी यानी 79 वर्ग किलोमीटर में विस्तृत है। तो दोस्तों यहाँ पे ये गलत दे रखा है, पाँच हजार आठ सौ उनासी ये गलत दे रखा है दोस्तों। यहाँ पे, यहाँ पे आएगा चार हजार नौ सौ पिचहत्तर वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है देश का कच्छ वनस्पति वाला जिला क्षेत्र। ठीक है, तो यहाँ पे तीसरा नंबर का जो गलत दे रखा है, अपने को यही बताना था कि गलत कौन सा है, तो वो है तीसरा, केवल तीसरा गलत है इसमें, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सेकंड नंबर प्रश्न है। देखिए मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो आपको पूरा देना है, तभी आपको पता लगेगा कि आपकी तैयारी कैसी है। देखिए आगे, किस संस्था में मां हृदय कस्य वर्धनम अर्थात किसी के धन का लोभ मत करो को आदर्श वाक्य नवंबर 2019 में चुना है। तो दोस्तों कौन से आयोग या कौन सी संस्था ने मां हृदय कस्य शिव वर्धनम अर्थात किसी के धन का लोभ मत करो, इस आ, इसको अपना आदर्श वाक्य बनाया है। तो कौन सी संस्था ने? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये दोस्तों लोकपाल ने, लोकपाल ने अपना आदर्श वाक्य बनाया है। नेक्स्ट आगे देखिए तीन नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पे देखिए जम्मू कश्मीर पुनर्गठन बिल 2019 राज्यसभा में 5 अगस्त 2019 को तथा लोकसभा में 6 अगस्त 2019 को पारित किया गया था। बिल्कुल सही है दोस्तों, बिल्कुल सही कथन है ये। यहाँ पे पूछा है सही नहीं है, ठीक है। आगे देखिए संसद ने धारा 370 3 के तहत जम्मू कश्मीर से धारा 370 के प्रावधान को समाप्त करने का संकल्प पारित किया है। ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है, ठीक है। तीसरा देखिए जम्मू कश्मीर को अब जम्मू कश्मीर तथा लद्दाख राज्यों के रूप में विभाजित किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे लद्दाख है वो राज्य नहीं, केंद्र शासित प्रदेश के रूप में इनको विभाजित किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे राज्य है ये गलत दे रखा है, यानी कि तीसरा नंबर का ऑप्शन है वो अपना गलत हो जाएगा, ठीक है, और यही इसका राइट आंसर होगा। आगे देखिए जम्मू कश्मीर व लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश के रूप में 31 अक्टूबर 2019 से अस्तित्व में आए, बिल्कुल सही है दोस्तों। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल के रूप में 31 अक्टूबर 2019 को पदभार ग्रहण किया? तो ये किया दोस्तों गिरीश चंद्र मुर्मू ने। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वन एवं पर्यावरण मंत्री की अध्यक्षता में राज्य आर्द्रभूमि प्राधिकरण का गठन कब किया गया? वन एवं पर्यावरण मंत्री की अध्यक्षता में राज्य आर्द्रभूमि प्राधिकरण का गठन कब किया गया? ये गठन किया गया दोस्तों उनतीस नवंबर 2019 को। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, राजस्थान की किस पंचायत को नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया? राजस्थान की किस पंचायत को नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया? राइट आंसर हो जाएगा वो है नेत्रावास गांव सीकर में है उसको, ठीक है। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए सात नंबर प्रश्न है, स्त्रियों की आवाज़ पुरुषों की तुलना में पतली होती है क्योंकि स्त्रियों की आवाज़ की आवृत्ति अधिक होती है, क्योंकि स्त्रियों की आवाज़ की जो आवृत्ति है वो अधिक होती है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, द्रव की छोटी बूंदें बड़ी बूंदों की अपेक्षा सामान्यतः अधिक गोलाकार होती है क्योंकि द्रव की छोटी बूंदें बड़ी बूंदों की अपेक्षाकृत दोस्तों सामान्यतः अधिक गोलाकार होती है क्योंकि क्योंकि पृष्ठ तनाव का बल गुरुत्व बल से अधिक होता है, इसलिए सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, विद्युत ऊर्जा का मात्रक किलोवाट घंटा है, एक किलोवाट घंटा बराबर होता है।
तो क्या होता है? तो दोस्तों वो होता है तीन पॉइंट छः इंटू दस की घात में छः जूल के, ठीक है, इसके बराबर होता है दोस्तों। तो इसमें सी ए सॉरी ए नंबर का option right answer, three point six into दस की घात छः जूल के, ठीक है। नेक्स्ट, एक व्यक्ति जो फेनिल कीटोन्यूरिया, ठीक है, एक व्यक्ति जो फेनिल कीटोन्यूरिया रोग से प्रभावित है निम्नलिखित में से पीड़ित होता है। तो ये पीड़ित होता है मानसिक जड़ता से पीड़ित होता है। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है ग्यारह नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित कारकों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, कैल्शियम, विटामिन के और प्रोथ्रोम्बिन, ठीक है, ये रुधिर का रुधिर का जमने के लिए आवश्यक कारक है, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया था कि निम्न कारकों पर विचार कीजिए, फिर इसमें पूछा गया था कि रुधिर का जमने के लिए कौन-कौन से कारक है वो आवश्यक है। तो कैल्शियम, विटामिन के और प्रोथ्रोम्बिन, यानी कि एक दो चार इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है, कार्बोहाइड्रेट्स कार्बन, हाइड्रोजन व ऑक्सीजन के यौगिक हैं जिनमें हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात होता है, जिनमें हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात होता है तो कितना होता है? तो ये दोस्तों दो अनुपात एक को होता है। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का कारण है, लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का कारण है, तो ये कारण है दोस्तों सल्फर यौगिक का। बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस शारीरिक अंग में ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तन होता है? निम्न में से किस शारीरिक अंग में ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तन होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों यकृत का। बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, पंद्रह नंबर का प्रश्न है, चेचक का टीका कहाँ से बनता है? चेचक का टीका कहाँ से बनता है? तो ये बनता है दोस्तों भेड़ों से बनता है चेचक का टीका, ठीक है, भेड़ों से। तो सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, लेसर बीमा का उपयोग होता है, तो दोस्तों जो लेसर बीमा का उपयोग होता है तो ये होता है किसमें? आंख की चिकित्सा में, ठीक है, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, लक्षद्वीप व मिनिकाय को कौन सा चैनल अलग करता है? तो इसमें दोस्तों नौ डिग्री चैनल अलग करता है लक्षद्वीप व मिनिकाय को। नेक्स्ट है, कयाल क्या है? तो दोस्तों कयाल क्या है? तो ये दोस्तों केरल की लैंगून झील है, यानी कि खारे पानी की जो झीलें हैं, ठीक है, उनको बोलते हैं दोस्तों कयाल, ठीक है, केरल के अंदर लेगून झीलों को। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, थार क्षेत्र में बालू के स्थानांतरी टीलों को अन्य स्थानीय नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों अन्य किस स्थानीय नाम से जाना जाता है?
स्थानांतरीय टीलों को? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों दोरोस के नाम से जानते हैं। किसको? दोरोस के नाम से। नेक्स्ट है बीस नंबर प्रश्न, निम्न में से भारत में सूखे के कारण कौन से हैं? यानी कि निम्न में से भारत में सूखे के कौन कौन से कारण हैं वो अपने को इसमें बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है। तो देखिए दोस्तों, वर्ष से वर्ष के केवल कुछ ही महीनों में लगभग संपूर्ण वर्षा हो जाती है, बिल्कुल सही बात है। यानी कि साल के कुछ ही महीनों के अंदर दोस्तों ये वर्षा है ये संपूर्ण समाप्त हो जाती है। आगे देखिए, वनों की कमी से धरातलीय जल शीघ्र ही बह जाता है, ये भी इसमें सही है, ठीक है। आगे देखिए, वर्षा की मात्रा कम है, तो दोस्तों वर्षा की मात्रा कम नहीं है, ये सूखे का कारण नहीं है। वर्षा अत्यधिक अनियमित है, ये है दोस्तों इसका मुख्य कारण। तो दोस्तों ए, बी और डी, यानी कि दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है एक, दो और चार, इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वनों की भूमिका निम्न चक्र में होती है, तो कौन से चक्र में? तो ये होते हैं दोस्तों फास्फोरस में, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत में सबसे अधिक प्रतिशत वन क्षेत्र किस किस प्रदेश में है? तो ये दोस्तों मिजोरम प्रदेश में है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान अंगीकार एवं अधिनियमित हुआ था, तो ये कब हुआ था? ये हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, जो देश का संविधान है वो अंगीकृत किया गया था। नेक्स्ट है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई है? तो अध्यादेश जारी करने की शक्ति है वो अनुच्छेद 213 में दी गई है। C number option right answer. Next है, विधानसभा के सदस्यों की निहरताओं से संबंधित प्रश्नों पर अंतिम विनिश्चय किसके द्वारा किया किया जाता है? तो ये किसके द्वारा किया जाता है? तो ये विधानसभा अध्यक्ष द्वारा किया जाता है। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत का नियंत्रक एवं महालेखाकार निम्नलिखित में से एक मित्र एवं मार्गदर्शक होता है। भारत का नियंत्रक एवं महालेखाकार निम्नलिखित का एक मित्र एवं मार्गदर्शक होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों लोक लेखा समिति का, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत में मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम लागू किया गया, तो ये लागू किया गया दोस्तों सन उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत की आकस्मिक निधि का संरक्षक कौन है? भारत की आकस्मिक निधि का संरक्षक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों राष्ट्रपति, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, ऋग्वैदिक धर्म था, तो दोस्तों ऋग्वैदिक धर्म था तो वो क्या था? तो वो था बहुदेववादी, ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक बौद्ध मत में निर्वाण की अवधारणा सर्वश्रेष्ठ व्याख्या करता है?
निम्नलिखित में से कौन सा एक बौद्ध मत में निर्वाण की अवधारणा की सर्वश्रेष्ठ व्याख्या करता है? ये करता है दोस्तों तृष्णा रूपी अग्नि का समन। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, त्रिरत्न सिद्धांत सम्यक धारण, सम्यक चरित्र एवं सम्यक ज्ञान किस धर्म की महिमा है? त्रिरत्न सिद्धांत कौन कौन से हैं? सम्यक धारण, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान। ये किस धर्म की महिमा है? वह धर्म कौन सा है? वह धर्म है दोस्तों जैन धर्म। C number option right answer. Next है, मेगस्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया है? तो ये किया है दोस्तों सात श्रेणियों में विभाजित किया है। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, मुगल चित्रकला किसके राजकाल में अपनी पराकाष्ठा पर पहुंची? मुगल चित्रकला किसके राज्यकाल में अपनी पराकाष्ठा पर पहुंची? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें जहांगीर के। ठीक है, सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, हिंदू ईरानी, हिंदू तथा ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय हमें देखने को मिलता है। हिंदू तथा ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय हमें देखने को मिलता है, तो कहाँ देखने को मिलता है? तो ये मिलता है दोस्तों लाल किले में। ठीक है, तो बी नंबर ऑप्शन सही, सॉरी लाल किले में नहीं, ताजमहल में देखने को मिलता है हिंदू ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय। ठीक है, कहाँ पर? ताजमहल में देखने को मिलता है दोस्तों। B number sorry A number का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ताजमहल। नेक्स्ट है, किस मुगल बादशाह ने बलबन द्वारा प्रारंभ किया गया दरबारी रिवाज सिजदा समाप्त कर दिया? तो दोस्तों तो यहाँ पे सिजदा है वो समाप्त किसने किया? तो ये किया था दोस्तों शाहजहां ने। C number option right answer. Next है, लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया था? तो ये नेतृत्व किया था दोस्तों हजरत महल ने। किसने? हजरत महल ने। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सैंतीस नंबर प्रश्न है, महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा का उद्देश्य क्या था? महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा का उद्देश्य क्या था? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, भारतीय राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने के किसी भी विचार का परित्याग करना बिल्कुल सही है। भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत रखना ये भी इसमें सही है। तीसरा है, भारत के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार का नियमन करना, ये दोस्तों इसमें गलत हो जाएगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा इसमें सही है? तो इसमें एक और दो सही है, ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। अड़तीस नंबर प्रश्न है, भारत, भारत में उन्नीसवीं शताब्दी के जनजातीय विद्रोह के लिए निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से तत्व साझा कारण मुहैया मुहैया किया? कौन से तत्व ने साझा कारण मुहैया किया? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तो क्या हो जाएगा इस प्रश्न का सही उत्तर? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है जनजातीय समुदायों की प्राचीन भूमि संबंधित व्यवस्था का संपूर्ण विदारण करना। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है थर्टी नाइन नंबर प्रश्न है, सुलेमान नामक अरब यात्री ने किस गुर्जर प्रतिहार शासक को अरबों एवं इस्लाम का सबसे बड़ा शत्रु बताया है? सुलेमानी नामक अरबी यात्री ने किस गुर्जर प्रतिहार शासक को अरबों एवं इस्लाम का सबसे बड़ा शत्रु बताया है? तो ये बताया दोस्तों मिहिर भोज को। C number option right answer. Next है, बीकानेर के वे पहले राजा जिन्होंने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। ध्यातव्य है कि उन्होंने मुगल सम्राट अकबर एवं जहांगीर की अमूल्य सेवा की थी। तो वो की थी दोस्तों राय सिंह ने। ठीक है, राय सिंह ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट, कौन से विधानसभा चुनाव में प्रथम बार संपूर्ण राज्य में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से मतदान करवाया गया? तो ये मतदान है ये दोस्तों बारहवें विधानसभा चुनाव में करवाया गया था। ठीक है, तो बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राज्य के शासन सचिवालय का मुखिया मुख्य सचिव होता है जिसकी नियुक्ति की जाती है, तो उसकी नियुक्ति दोस्तों मुख्यमंत्री के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट है, राजस्थान में त्याग प्रथा को किस देशी रियासत ने सर्वप्रथम सीमित करने का प्रयास किया था? तो ये किया था दोस्तों जोधपुर ने। ठीक है, त्याग प्रथा को सर्वप्रथम सीमित करने का प्रयास किसने किया था? तो जोधपुर रियासत ने। नेक्स्ट है, सागड़ी प्रथा किस सामाजिक कुरीति से संबंधित है? तो ये है दोस्तों बंधुआ मजदूर से संबंधित है। डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रथम चरण मत्स्य संघ का उद्घाटन नरहरि विष्णु गाडगिल के द्वारा किया गया। तो दोस्तों मत्स्य संघ का उद्घाटन है वो एन वी गोडिल गाडगिल के द्वारा किया गया था। तो ये कब किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें अट्ठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, राजस्थान के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाली राजस्थान की पहली महिला थी। तो पहली महिला कौन थी? तो अंजना देवी चौधरी थी। कौन थी? अंजना देवी चौधरी। डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, निम्न में से किस मंदिर की खोज कर्नल जेम्स टोड ने की? दातव्य है कि यह पंचायतन शैली में बना हुआ है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बांडोली मंदिर। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, घेवर माता का मंदिर एक सती मंदिर है जो स्थित है। तो ये कहाँ पर स्थित है? तो ये राजसमंद झील की पाल पर स्थित है। डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, गणगौर के त्योहार पर मारवाड़ क्षेत्र में महिलाओं द्वारा किया जाने वाला लोक नृत्य है, तो वो कौन सा है? तो वो है गुड़ला नृत्य। कौन सा? गुड़ला नृत्य। C number option right answer. Next है, निम्न में से किस लोक नृत्य में थाकना शैली में ढोल बजाए जाते हैं?
निम्न में से किस लोक नृत्य में थाकना शैली में ढोल बजाए जाते हैं? तो ये बजाए जाते हैं कौन सी, कौन से लोक नृत्य में? तो वो है ढोल नृत्य के अंदर, ठीक है, थाकना शैली में ढोल बजाए जाते हैं इसमें। तो बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। इक्यावन नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए कौन सा सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे देखिए वेली कृष्ण रुक्मणी री, ये दोस्तों यहाँ पे गलत दे रखा है, क्या? गिरधर रोसिया, ठीक है। तो यहाँ पे वेली कृष्ण रुक्मणी री पृथ्वीराज राठौड़, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन। देखो गोरा बादल चरित्र हेमरतन सूरी बीसलदेव रासो किसने लिखी थी? तो नरपति नाले ने लिखी थी, और सूरज प्रकाश है ये करणीदान ने लिखी थी, ठीक है। तो यहाँ पे डी नंबर का ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा उपन्यास राजस्थानी भाषा का सबसे पहला उपन्यास है? तो वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो कनक सुंदर, बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, राजस्थान के वे लोक संत जिन्होंने बहत्तर लाख छियानवे हजार छंदों से युक्त एक ग्रंथ लिखा जिसे चोपड़ा कहा जाता है। राजस्थान के वे लोक संत जिन्होंने बहत्तर लाख छियानवे हजार छंदों से युक्त एक ग्रंथ लिखा जिसे चोपड़ा कहा जाता है, वे कौन से हैं? तो वे हैं दोस्तों इसमें कौन से? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मावजी, संत मावजी। नेक्स्ट है, निम्न में से किस संत को वैदिक देवता विष्णु का अवतार माना जाता है? तो वैदिक देवता विष्णु का अवतार है ये दोस्तों जाम्भोजी को माना जाता है, ठीक है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, प्रताप सिंह बारहठ के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन है वो इसमें सही नहीं है? तो यहाँ पे देखिए इनके पिता का नाम अर्जुन लाल सेठी, गलत हो जाएगा दोस्तों, पिता के नाम के आगे भी बारहठ लगेगा, वो भी आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। अर्जुन लाल सेठी का संबंध है वो दोस्तों इनका कार्य क्षेत्र था जयपुर, और इनका जन्म दोस्तों बीकानेर में हुआ था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन। देखिए होर्डिंग्स बम कांड में अपने चाचा जोरावर सिंह बारहठ के साथ थे, बिल्कुल सही है। इन्होंने भारत सरकार के गृह सदस्य रेगिनाल्ड केड्रोफ की हत्या की असफल योजना बनाई थी, तो ये भी इसमें बिल्कुल सही है। ब्रिटिश सरकार द्वारा दी गई यातनाओं के कारण 1918 को जेल में इनकी मृत्यु हो गई थी, तो दोस्तों ये भी इसमें सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सी नंबर का ऑप्शन, क्योंकि ये गलत है। नेक्स्ट है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने उदयपुर में निम्न में से कौन सी सभा की स्थापना की थी? तो दोस्तों परोपकारिणी सभा की स्थापना की थी, A number option right answer. Next है, मरु त्रिकोण से संबंधित जिले हैं, तो वो है दोस्तों जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर, ठीक है। और अब इसको बाड़मेर में, बाड़मेर भी इसमें शामिल कर लिया गया है, ठीक है। तो जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है, राजस्थान पर्यटन विभाग द्वारा निम्नलिखित मेलों और उत्सवों का आयोजन किया जाता है। तो ये दोस्तों ग्रीष्म उत्सव माउंट आबू में किया जाता है, ठीक है, बिल्कुल सही है। ये दोस्तों देखिए अपने को इसमें क्या क्या, हाथी उत्सव जयपुर में मनाया जाता है, मरु उत्सव मरु उत्सव है जैसलमेर में, और ऊंट उत्सव बीकानेर में मनाया जाता है, ठीक है। अब कैलेंडर के अनुसार अपने को बताना है दोस्तों, तो सबसे पहले ही पहले दोस्तों इसमें कौन सा त्यौहार मनाया जाता है सबसे पहले, तो इसमें मनाया जाता है दोस्तों सबसे पहले ऊंट महोत्सव, ठीक है, ये आएगा एक नंबर पे। फिर आएगा दोस्तों इसमें मरु महोत्सव, ये आएगा दो नंबर पे, ठीक है, ये जनवरी फरवरी की बात हो रही है दोस्तों। फिर आता है दोस्तों इसमें हाथी उत्सव, ये आएगा तीस नंबर, तीसरे नंबर पे, और ग्रीष्म उत्सव जो माउंट आबू में होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन एक दो चार, डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, मराठों के प्रभाव काल में जोधपुर समझौता 1741 ईस्वी में किस किस के मध्य हुआ? मराठों के प्रभाव काल में जोधपुर समझौता 1741 ईस्वी किस किस के मध्य हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह इसमें पेशवा बालाजी बाजीराव व सवाई जयसिंह, ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान में एक ग्राम सभा बनती है। राजस्थान में एक ग्राम सभा बनती है, तो दोस्तों किससे मिलती, किससे बनती है? तो ये बनती है पंचायत सर्किल में आने वाले गांव या गांवों से पंजीकृत मतदाताओं से एक ग्राम सभा बनती है। राइट आंसर हो जाएगा इसका बी नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है इकसठ नंबर प्रश्न है, गरीबी उन्मूलन को योजना, गरीबी उन्मूलन को योजना के प्रमुख उद्देश्य के रूप में कब स्वीकार किया गया? तो ये स्वीकार किया गया दोस्तों पांच, पांचवी पंचवर्षीय योजना से, बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, गुरु गोविंद की, गुरु गोविंद गिरी द्वारा स्थापित संप सभा का प्रथम सम्मेलन हुआ। तो ये संप सभा का प्रथम सम्मेलन है, ये मानगढ़ की पहाड़ी पर हुआ, ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस घराने ने मीनाकारी को प्रोत्साहित किया? राजस्थान के किस घराने ने मीनाकारी को प्रोत्साहित किया? तो ये किया दोस्तों जयपुर को, ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। देखिए दोस्तों टोटल 150 प्रश्न है जिसमें सभी प्रश्नों को इसमें शामिल किया गया, चाहे वो राजस्थान जीके का हो, चाहे वो इंडिया जीके का हो, चाहे वो करंट का हो, चाहे वो कंप्यूटर का हो, चाहे वो इंग्लिश का हो, चाहे वो मैथ का हो, चाहे वो रीजनिंग का हो, चाहे वो पॉलिटिकल का हो, सारे सब्जेक्ट इसमें कवर किए गए हैं, साइंस भी इसमें कवर की गई है। तो दोस्तों बिल्कुल पटवार के तरह का इसमें मॉडल पेपर बन, बनाया गया है। अगर आपको सच में पटवारी की तैयारी करनी है तो दोस्तों पूरा का पूरा मॉडल पेपर का आपको टेस्ट देना होगा, ठीक है।
दो दिन में एक मॉडल पेपर आता है और आपको उसका टेस्ट देना है, ठीक है। परीक्षा तक दोस्तों मान लो अगर अपने पचास मॉडल पेपर भी हो गए तो दोस्तों अब आप देखिए मेरी, मेरा टारगेट है कि मैं पटवार के सौ मॉडल पेपर करवाऊं, ठीक है। तो सौ मॉडल पेपर करवाऊंगा तो एक मॉडल पेपर में कितने क्वेश्चन होते हैं, तो दोस्तों डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं। तो सौ मॉडल पेपर में कितने क्वेश्चन हो गए, तो दोस्तों पंद्रह हजार क्वेश्चन हो गए। कितने क्वेश्चन हो गए, पंद्रह हजार क्वेश्चन हो गए। और पंद्रह हजार क्वेश्चन दोस्तों बहुत होते हैं, उनमें से एक भी प्रश्न है वो बाहर नहीं जाएगा। इसलिए आप ऐसे मत सोचो कि मैं बाद में देख लूँगा या परीक्षा आएगी तब देख लूँगा, अभी तो लॉकडाउन लगा हुआ है, क्या पता होगी कभी नहीं होगी परीक्षा। तो दोस्तों एक साथ अगर मॉडल पेपर हो जाएंगे, जैसे सौ मॉडल पेपर अगर एक साथ हो जाएंगे तो आपसे देखा नहीं जाएगा, क्योंकि प्रत्येक मॉडल पेपर है वो एक घंटे दस मिनट या एक घंटे का होता है। तो इसलिए रोज़ाना मेरे साथ में चलते जाइए, तो आपको इसमें बहुत बड़ा प्रॉफिट होने वाला है। चौंसठ नंबर प्रश्न देखिए, किस लोक नाट्य की प्रस्तुति के समय इनके मुख्य गीतों का संबंध चौमासा वर्षा ऋतु के, चौमासा वर्षा ऋतु का वर्णन एवं गणपति वंदना से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें कौन सा, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर है वो है इसमें रम्मत, ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बिनोटा से तात्पर्य है, तो दोस्तों दुल्हा दुल्हन के विवाह की जूतियां होती है उसको बोलते हैं बिनोटा, C number option right answer. Next है, किस लोक देवता को जाहर पीर, गोगा पीर या गुग्गा के नाम से पूजा जाता है? तो ये पूजा जाता है दोस्तों गोगा जी को, डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, राजस्थान का पहला हेरिटेज होटल कौन सा है? तो ये है दोस्तों इसमें अजीत भवन जोधपुर। राजस्थान का पहला हेरिटेज होटल कौन सा है? तो वो है Ajit Bhawan Jodhpur, A number option right answer. Next है, शेखावाटी में ग्राम कटराथल में अप्रैल उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में किसके नेतृत्व में हजारों जाट महिलाओं ने किसान आंदोलन में भाग लिया? तो दोस्तों हजारों जाट महिलाओं ने भाग लिया था शेखावाटी में ग्राम कटराथल में उन्नीस सौ चौंतीस में। तो ये किशोरी देवी के नेतृत्व में दोस्तों इसमें भाग लिया था हजारों जाट महिलाओं ने। नेक्स्ट है, गिरीश में संधि है, तो दोस्तों गिरीश में कौन सी संधि है? तो इसमें दीर्घ संधि है, सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, हवन सामग्री सही विग्रह व समास के नाम से, समास के नाम के लिए क्रमांक है। तो दोस्तों सीधा सा है, अपने को इसमें बताना है कि हवन सामग्री का समास विग्रह क्या होगा और उसमें कौन सा आ, समास होगा। तो देखिए हवन के लिए सामग्री, हवन के लिए सामग्री, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संप्रदान तत्पुरुष। हवन के लिए सामग्री तत्संप्रदान तत्पुरुष, तो सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सामने, पास, अच्छा, चारों ओर, अच्छी तरह, अनुचित का अर्थ देने वाला उपसर्ग है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों अभी, डी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बेहतर नंबर प्रश्न है, कलंक में इत प्रत्यय लगाने पर कौन सा शब्द बनता है? तो इसमें शब्द बनता है दोस्तों कलंकित, सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, बेमेल का चयन कीजिए। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, देखिए अवधि, इनका मतलब तो होता है दोस्तों, अवधि का मतलब होता है एक तो बोली होता है और दूसरी वाली अवधि का मतलब होता है समय सीमा। अभिराम का मतलब होता है सुंदर और अविराम का मतलब होता है बिना रुके। अनुराग का मतलब होता है प्रेम और विराग का मतलब होता है विरक्ति यानी कि उदासीन। तो यहाँ पे दोस्तों अली और ये गलत दे रखा है, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सेवेंटी फोर नंबर प्रश्न है, किस क्रमांक में सभी शब्द पर्यायवाची हैं? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको दिख रहा होगा यहाँ पे सीधा सा कि सहशास्त्र, मधवा, विंडोजा, पर्वतारी, ये सभी हैं, ये दोस्तों सभी पर्यायवाची हैं, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये एक के ही पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट है, किस क्रमांक में अशुद्ध वर्तनी है? तो अशुद्ध वर्तनी दोस्तों इसमें निर्वाह के अंदर है, वो अशुद्ध वर्तनी है, इसमें गलत है ये शब्द। नेक्स्ट है, शुद्ध वाक्य का दोस्तों अपने को इसमें चयन करना है। तो यहाँ पे देखिए, उद्यान की शोभा देखते ही बनती है, उद्यान की शोभा देखते ही बनती है, तो ये दोस्तों इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है, आगे देखिए, असंगत का अपने को इसमें चयन करना है। तो देखिए क्या हो जाएगा, तो देखिए वीर पुत्र को जन्म देने वाली स्त्री जिसका, जिसको वीरांगना बोलते हैं, ये गलत है दोस्तों। ठीक है, यहाँ पे देखिए किसी ग्रंथ में अन्य व्यक्ति द्वारा जोड़ा गया भाग उसको बोलते हैं क्षेपक है, और गोद में सोने वाली स्त्री जिसको बोलते हैं अंकसाइनी, और जो देखने में प्रिय लगता हो उसको बोलते हैं प्रियदर्शी। तो इसमें D number option right answer. आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस शब्द का अर्थ है डेपुटेशन से संबंध नहीं है? तो दोस्तों डेपुटेशन का मतलब होता है इसमें क्या, तो अस्थायी नियुक्ति, तो डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, खटाई में पढ़ना, खटाई में पढ़ना का वाक्य का सार्थक प्रयोग होगा। तो यहाँ पे देखिए खटाई में पढ़ना यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा। बात तय थी लेकिन ऐन मौके पर उसके मुकर जाने से सारा काम खटाई में पड़ गया। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों अब देखिए अपन इंग्लिश के क्वेश्चन है वो देखेंगे। अस्सी नंबर प्रश्न है, अस्सी नंबर प्रश्न में देखिए अब इंग्लिश के क्वेश्चन अपने स्टार्ट हो गए। चूज द करेक्ट सिनोनिम, यानी कि अपने को समानार्थक शब्द बताना है। तो यहाँ पे देखिए इंटीमिटेड, यानी कि इंटीमिटेड, तो इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है दोस्तों भयभीत। क्या होता है? भयभीत। तो इसका सिनोनिम क्या होगा? इंटीमिडेट का मतलब क्या होता है? भयभीत। तो इसका राइट आंसर होगा वो है फ्राइटन, यानी कि दोस्तों इसका मतलब होता है डराना। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए कोरल सेम, तो इसका मतलब होता है दोस्तों झगड़ालू। ठीक है, इसका कोरल सेल का मतलब, सम का मतलब क्या होता है? झगड़ालू। और यहाँ पे देखिए दोस्तों कैंटेन केरम्स, कैंटेन केरस, तो इसका मतलब होता है, इसका मतलब भी दोस्तों झगड़ालू होता है। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा गया था कैंटन केरस, तो इसका मतलब तो हो जाता है दोस्तों झगड़ालू, और कोरल सेम का मतलब भी होता है झगड़ालू। तो इसका A number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें देखिए बयासी नंबर प्रश्न है, चूज द फॉलोइंग सेंटेंस. तो यहाँ पे देखिए he never has and ever will take such strong such strong measures, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों had taken nor will ever take. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है technology must use to feed the forces of changes change. तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से देख देख लो दोस्तों, चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो कौन सा है, तो वो है दोस्तों इसमें must be use to feed, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है 84 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए करेक्ट एंटोनियम यानी कि अपने को विलोम शब्द बताना है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए दोस्तों अर्बन दे रखा है। अब अर्बन का मतलब क्या होता है आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों। अर्बन का मतलब है वो, अर्बन का मतलब होता है शिष्ट। क्या होता है? शिष्ट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ऑर्थोडॉक्स। इसका मतलब होता है दोस्तों रूढ़िवादी। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए वैनिटी, वैनिटी का मतलब होता है दोस्तों घमंड, और विनम्रता को क्या बोलते हैं? तो दोस्तों ह्यूमिनिटी, तो यानी कि बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यह विलोम शब्द है दोस्तों, ठीक है। घमंड का क्या हो जाएगा? विनम्रता, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे छियासी से लेके अट्ठासी तक अपने को पैसिव पैसेज से संबंधित अपने को क्वेश्चन दे रखे हैं। तो दोस्तों अपनी पैसेज से संबंधित क्वेश्चन आप हल कर लेना। मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, अर is human, यहाँ पे दोस्तों आइटम एंड फ्रेज से यानी कि लोकोक्ति और मुहावरे से संबंधित क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखिए अर is human, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें कौन सा, तो वो है humans are bound to make mistake, A number का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है to cry over spilt milk, to to cry over spilt milk, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है to regrets in vain, A number का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है ताजमहल है ये भारत में है, तो पिरामिड है ये कहाँ पर है? तो दोस्तों ये मिस्र में है, यानी कि B number option right answer. Next है उस विकल्प को चुनिए जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। तो यहाँ पे देखिए कागज, पेंसिल, सिर, टोपी, यानी कि सिर पर टोपी और कागज पर पेंसिल चलाई जाती है, स्याही, दवात, भेंट, लपेटन, आवरण। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे देखिए अन्य सभी वस्तु पहली वस्तु दूसरी वस्तु के अंदर रखी जाती है, जबकि पेंसिल है वो कागज पर उससे लिखा जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ए नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट आगे देखिए, निम्नलिखित अक्षर श्रृंखला में अगले पद की पहचान करें। तो यहाँ पे देखिए एक शब्द के विपरीत दूसरा शब्द लिखा रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ए के सामने क्या आता है जेड, बी के सामने क्या आता है वाई, और सी के सामने एक्स, और डी के सामने डब्लू, और दोस्तों ई के सामने क्या आएगा वी आएगा, ठीक है। तो ई वी यानी कि ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है 94 नंबर प्रश्न है, श्रृंखला में उपस्थित अक्षर के लिए सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प का चयन करें। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या हो जाएगा, तो B sorry A B F J, ठीक है। तो इसमें ए और बी में कितने का गैप है, तो दोस्तों इसमें एक का गैप है, ठीक है। अब आप इसको आगे देखिए, बी और एफ में कितने का गैप है, तो सी डी ई एफ यानी कि चार का इसमें गैप है, ठीक है। अब देखिए F G H I J, इसमें भी दोस्तों प्लस चार का गैप है। आगे देखिए दोस्तों, अब सब में प्लस चार चार का गैप चलेगा। जे जो कितने नंबर पे आता है, दस नंबर पे, तो दस में चार जोड़ेंगे तो कितने हो जाएंगे चौदह, और चौदह में चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा अठारह। तो चौदह नंबर पे क्या आता है, तो इसमें आता है दोस्तों एन, और अठारह नंबर पे क्या आता है आर.
ठीक है, तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, एन और आर, चार चार का गैप है दोस्तों इसमें, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है पिचानवे नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों चार आठ चार चार आठ चौबीस छियानवे चार सौ अस्सी, फिर यहाँ पे दे रखे हैं दोस्तों बीस हजार एक सौ साठ, उससे पहले अक्षर में क्या आएगा, तो यहाँ पे देखिए चार इंटू एक, ठीक है, चार इंटू एक तो कितना हो जाएगा, चार इंटू एक, ये हो जाएगा दोस्तों चार इंटू दो, ठीक है, और चार इंटू दो। अब चार इंटू दोस्तों सॉरी आठ, ये कितना आ गया, आठ आ गया ना, ठीक है। अब ये आठ इंटू तीन कितने होते हैं, चौबीस, और चौबीस इंटू चार कितने होते हैं, तो ये नाइन्टी सिक्स, और नाइन्टी सिक्स इंटू पाँच चार सौ अस्सी, और चार सौ अस्सी इंटू छः करेंगे अपन तो दोस्तों कितना आ जाएगा, तो अट्ठाईस सौ अस्सी, ये आ जाएगा छः, चार सौ अस्सी को छः से मल्टीप्लाई किया तब कितने आ गए, दो हज़ार आठ सौ अस्सी, और दो हज़ार आठ सौ अस्सी को सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो दोस्तों बीस हज़ार एक सौ साठ आ जाएगा। तो इसमें C number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए 96 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए तीन बारह दो चार आठ ये दे रखा है, तो ये बारह कैसे आए ये अपने को इसमें पता लगाना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों पाँच इंटू तीन कितने होते हैं, पंद्रह, पंद्रह इंटू चार कितने होते हैं, पंद्रह चौका साठ, और साठ इंटू दो कितने होते हैं, तो दोस्तों एक सौ बीस, और एक सौ बीस में अपने को क्या करना है, दस का भाग देना है, कितने आ जाएंगे, बारह, तो यहाँ पर आ गए ना बारह। ठीक उसी प्रकार यहाँ पे देखिए पाँच इंटू दो दस, दस इंटू दो बीस, और बीस इंटू नौ, बीस इंटू नौ तो कितने हो जाएंगे, तो दोस्तों एक सौ अस्सी, तो एक सौ अस्सी हो गए ना। अब दोस्तों देखिए एक सौ अस्सी में अपने को यहाँ पे अपने यहाँ पे क्या किया था, दस का भाग दिया था, तो यहाँ पे भी दस का भाग दे दो, तो कितने आ जाएंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे अट्ठारह आ जाएंगे, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए 97 नंबर प्रश्न, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द अक्षर चुनिए। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों A D G J, A D G J, इनमें सब में तीन तीन का गैप है दोस्तों, ठीक है, यानी कि ए में अपन तीन जोड़ेंगे तो डी आ जाएगा, और डी में अगर अपन तीन जोड़ेंगे तो जी आ जाएगा, और जी में अगर अपन तीन जोड़ेंगे तो जे आ जाएगा, ठीक है। ठीक, पर सभी में ऐसे हैं तीन तीन वाला, लेकिन यहाँ पे टी और वी दे रखा है तो इसमें दो का ही गैप आ रहा है, बाकी सब में तीन तीन का है।
सॉरी देखिए दोस्तों इसमें दो का गैप आ रहा है ना, तो इसमें टी वी के अंदर भी दो का गैप है। यहाँ पे देखिए वी डब्ल्यू एक्स इसमें भी दो का गैप है, डब्ल्यू एक्स इसमें भी दो का है, और इसमें आई है तो जे के इसमें भी दो का गैप है। तो लास्ट में सब में दो दो का गैप है और इसमें दोस्तों तीन का गैप है। शुरुआत वाले में ए नंबर वाले में सब में तीन तीन का है और बल जबकि लास्ट में सब के पास में दो दो का गैप है। तो यानी कि इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों ए नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट है, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द या अक्षर को चुनना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों एम ओ, तो इसमें दोस्तों दो का गैप है और ओ आर के अंदर दोस्तों तीन का गैप है और आर और वी के अंदर दोस्तों इसमें चार का गैप है, यानी कि दो तीन चार का इसमें चल रहा है, ठीक है। तो इसमें देखिए दोस्तों ई एफ दे रखा है, ई एफ में दोस्तों एक का ही गैप है, ई एफ एक का ही गैप है चौथे नंबर के ऑप्शन में, और ये अपना राइट आंसर हो जाएगा। बाकी आप देखिए डी और एफ में दो का गैप है और क्यू और एस में भी दो का गैप है, ठीक है। तो इसमें D number option right answer. Next है 99 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित श्रृंखला में ऐसे कितने टी है जिनके तुरंत पहले और बाद में ई है, यानी कि कितने टी ऐसे हैं, यानी कि दोस्तों अपने को देखना है ई टी ई, ये ढूंढना है। तो यहाँ पे देखिए ई टी ई एक ये रहा, ठीक है, एक ई टी ये रहा। अब आगे देखिए एक ई टी ई ये रहा और एक दोस्तों ई टी ई ये रहा, ठीक है, एक ये रहा ई टी ई, तो यानी कि तीन तो ई टी ई यहाँ मिल गए अपने को, ठीक है, यहाँ तक। अब आगे देखिए ई टी ई एक ये रहा, ठीक है, एक दोस्तों ये रहा ई टी ई, एक ये रहा ई टी ई, फिर दोस्तों एक ये रहा ई टी ई। तो इसमें टोटल है वो कितने हैं, तो दो गई दोस्तों इसमें देखिए आठ टी है जिनके तुरंत पहले और तुरंत बाद में ई है, तो इसका right answer D number option. Next है देखिए दिए गए शब्द को पहचाने जो क्लासिफिकेशन के अक्षरों से नहीं बन सकता, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए नेशन, ठीक है। इसके अंदर देखिए अक्षरों से नहीं बन सकता, तो यहाँ पे देखिए क्लास इसमें नेशन के अंदर दो एन है, ठीक है, कितने एन है, दो एन, और क्लासिफिकेशन में दोस्तों एक एन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है ए यानी सॉरी सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है इसमें देखिए कथन और निष्कर्ष दे रखा है, अपने को बताना है कि कौन सा निष्कर्ष सही है। तो यहाँ पे देखिए, केवल स्नातक ही अह है इस पद के लिए, ठीक है। बहुत से रिक्शा चालक स्नातक हैं, बहुत से रिक्शा चालक स्नातक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, कुछ रिक्शा चालक अर्ह है जो इस पद के लिए है, इस पद हेतु अहर सभी स्नातक हैं। इसमें दोस्तों दोनों ही निष्कर्ष सही है, सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है कथन में देखिए और मान्यता में। कथन देखिए, अच्छी पुस्तकें भले ही महंगी हो बिकती है। मान्यताएं देखिए, कुछ पुस्तकें दूसरों पुस्तकों से अच्छी है, कुछ पुस्तकें दूसरी पुस्तकों से अच्छी है, अधिकांशतः पुस्तकें महंगी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, देखिए जो पुस्तक अच्छी होती है वह ज़रूर बिकती है, यानी कि सभी पुस्तकें अच्छी नहीं होती, यानी कुछ पुस्तकें हैं वो दूसरी पुस्तकों से अच्छी होती है। इसलिए दोस्तों कुछ पुस्तकें महंगी होते हुए भी अच्छी नहीं होती। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें केवल एक सही है, ठीक है, A number option right answer. Next है कथन देखिए, क्या धूम्रपान पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए? क्या धूम्रपान पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए? तर्क देखिए, हाँ यह निश्चित रूप से स्वास्थ्य समस्या है, नहीं इसके उत्पादक क्या करेंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है चूंकि धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है अतः इस पर प्रतिबंध लगाने देना चाहिए। तो इसका केवल फर्स्ट तर्क प्रबल है, ए नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। 104 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए एम एन की बहन है, एम है वो एन की बहन है, आर एम की भांजी है, टी आर की माँ है, एन का टी से क्या संबंध है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए एम एन की आ, क्या है बहन, तो यहाँ पे एन है ये की बहन है, ठीक है, तो यहाँ पे बहन, तो यहाँ पे देखिए आर एम की भांजी है, आर है ये एम की भांजी है, ठीक है, टी आर की माँ है, टी है ये आर की माँ है, टी ये है क्या है ये आर की माँ है, ठीक है। अब देखिए एन का टी से क्या संबंध है, तो एन का टी से क्या संबंध है, तो ये संबंध है दोस्तों इसमें किसका, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है भाई का संबंध है। ए नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 105 नंबर प्रश्न, माया गोपाल की पत्नी है, माया।
गोपाल की पत्नी है। प्रीति के पति नरेश की एक बहन जया और भाई गोपाल है। नरेश का माया से क्या संबंध है? तो दोस्तों नरेश का माया से यहाँ पे क्या संबंध हो रहा है? तो यहाँ पे दोस्तों संबंध है इसमें, देखिए जया क्या है? बहन है। किसकी? गोपाल की। और गोपाल की पत्नी कौन है? माया, ठीक है। और गोपाल का भाई कौन है? तो दोस्तों नरेश है, ठीक है। और नरेश की पत्नी का नाम क्या है? प्रीति। तो यहाँ पे नरेश का माया से क्या संबंध है? तो नरेश दोस्तों माया का क्या है? देवर। तो इसका right answer D number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, यहाँ पे देखिए टाइम कोड दे रखा है, टी है वो दोस्तों कितने नंबर पे आता है? बीस नंबर पे, आई नौ नंबर पे, एम तेरह नंबर पे और ई पाँच नंबर पे। तो क्लॉक, क्लॉक सी कितने नंबर पे? तीन नंबर पे, एल, एल दोस्तों बारह नंबर पे, ओ, ओ तो दोस्तों इसमें पंद्रह नंबर पे, यानी कि तीन सौ बारह पंद्रह किसमें है? तीन सौ बारह पंद्रह इसमें भी है, तीन सौ बारह पंद्रह इसमें भी है, तीन सौ बारह पंद्रह इसमें भी है, तो ये अपना गलत हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए सी अब आएगा इसमें तीन और के है वो कितने नंबर पे आता है? तो क्या आता है ग्यारह नंबर पे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे तीन सौ बारह एक सौ पचपन, नहीं सॉरी तीन सौ बारह के कितने नंबर पे आता है? आई जे के, तो के इसमें ग्यारह नंबर पे आता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए तीन सौ बारह एक सौ तिरपन ग्यारह, तो तीन सौ बारह एक सौ तिरपन ग्यारह, सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसका। एक सौ सात नंबर प्रश्न है, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले से संबंधित है। तो यहाँ पे देखिए पैंसठ आठ बयासी, तो यहाँ पे देखिए आठ का स्क्वायर प्लस एक कितना हो गया? आठ का स्क्वायर चौंसठ, चौंसठ प्लस एक पैंसठ, और ठीक उसी प्रकार यहाँ पे बयासी दे रखा है तो नौ का स्क्वायर कितना होता है? इक्यासी प्लस एक, तो यानी कि बयासी, तो यानी कि नौ का स्क्वायर इसका राइट आंसर हो जाएगा नौ, ठीक है। नेक्स्ट है, यदि एक घड़ी यानी कि एक घड़ी एक बजकर चालीस बजे का समय दिखा रही है, यदि मिनट की सुई दक्षिण पश्चिम की ओर इंगित करती है तो घंटे की सुई किस दिशा की ओर इंगित करेगी? यानी कि दोस्तों सबसे पहले तो अपने को पता होना चाहिए कि घड़ी कैसी होती है। ये अपनी घड़ी है मान लो, ठीक है। तो यहाँ पे एक बज रहे हैं, एक बजकर चालीस मिनट्स का समय हुआ है, दो है यहाँ पे, ठीक है। तो जो घंटे की सुई है वो दक्षिण पूर्व की ओर होगी, दक्षिण पूर्व की ओर, तो इसका सॉरी उत्तर पूर्व की ओर होगी। ये वाला पार्ट कौन सा है? उत्तर पूर्व वाला, तो इसमें A number option right answer हो जाएगा, उत्तर पूर्व। नेक्स्ट है, रमेश उत्तर की ओर जाता है, उत्तर की ओर जाता है, दाएँ मुड़ता है, फिर से दाएँ मुड़ता है, फिर बाएँ घूम जाता है, यानी कि फिर दोस्तों बाएँ घूम जाता है, यानी कि इधर जाता है। तो अब मैं किस दिशा की ओर जा रहा है, तो वो दोस्तों कौन सी दिशा की ओर, पूर्व दिशा की ओर जा रहा है, ठीक है। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, A B C D E F केंद्र की ओर मुंह कर, करके बैठे हैं वर्ताकार में, एक दो तीन, कितने जने हैं? छह जने हैं, ठीक है, ये छह जने बैठा दिए मैंने। अब देखिए एफ ए के दूसरे बाईं ओर पर है, एफ ए के, तो यानी कि एफ है वो यहाँ पर है, ए के बाएं दूसरी तरफ है, सॉरी यहाँ पे मैं ए बैठाता हूँ, ठीक है, ए के बाएं दूसरी तरफ क्या है, एफ है, ठीक है, तो ये बैठा दिया मैंने। अब देखिए आगे, बी ए के दाएं दाएं ओर पर है, बी है वो ए के दूसरे दाईं ओर पर है, बी ए के दूसरे दाएं ओर पर है, तो ये दोस्तों ये यहाँ पे बी बैठेगा, दाएं दूसरे पे है ए। अब देखिए ए डी का बाएं पड़ोसी है, ए है वो डी का बाएं पड़ोसी है, तो ये ले ये बैठा दिया मैंने डी को। सी एफ और बी के बीच में बैठा है, सी है वो एफ और बी के बीच में, तो यानी कि ये सी बैठ गया। अब बचा कौन, तो ई बचा, तो ई यहाँ पर बैठ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए एफ का पड़ोसी कौन है, तो एफ का पड़ोसी ई भी है और सी भी है, तो यानी कि सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे देखिए इस प्रश्न को आप छोड़ सकते हैं 112 और 11 नंबर का, ठीक है। अब देखिए दोस्तों 113 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए लड़कियों की लाइन में वाणी, लड़कियों की लाइन में वाणी आगे से छठे स्थान पर है और स्वाति पीछे से नौवें स्थान पर है। वाणी और स्वाति के बीच सात लड़कियां हैं, तो पंक्ति में कुल कितनी लड़कियां हैं? लड़कियों की लाइन में वाणी आगे से छठे स्थान पर है और स्वाति पीछे से नौवें स्थान पर है। वाणी और स्वाति के बीच सात लड़-, लड़कियां हैं, तो पंक्ति में कुल कितनी लड़कियां होंगी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों इसमें छठे स्थान पर तो क्या है वाणी, और नौवें स्थान पर दोस्तों स्वाति है। बीच में कुल कितने हैं? तो सात जने हैं। तो छः प्लस सात प्लस नौ कर दो तो कितने होते हैं? तो बाईस होते हैं। तो इसका right answer C number option हो जाएगा। नेक्स्ट है, दी गई आकृति में त्रिभुजों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे देखिए एक त्रिभुज, दो त्रिभुज, तीन त्रिभुज, चार त्रिभुज, पांच त्रिभुज। पांच त्रिभुज तो अपने ये सीधे सीधे ही हो गए। अब यहाँ पे देख सकते हैं एक त्रिभुज ये भी हो गया, ठीक है, एक त्रिभुज ये भी हो गया, तो कितने हो गए छह, ठीक है, छह और एक ये हो गया सात, ठीक है, सात और और भी देखिए दोस्तों इसमें मिलेगा जरूर, एक ये हो गया दोस्तों आठ और एक ये हो गया दोस्तों, इसमें टोटल इसमें नौ त्रिभुज है, ठीक है, कितने हैं नौ त्रिभुज, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए 115 और 16 नंबर का प्रश्न है। इसमें दोस्तों अपने को क्या है कि पहले सेट करना है कि कौन से किसका कलर है, ठीक है, और साथ ही में दोस्तों इनको ये भी बताना है कि कौन विवाहित है कौन अविवाहित है, ठीक है, तो ये जोड़ा भी। इस प्रश्न को दोस्तों आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर रफ कॉपी लीजिए और रफ कॉपी लेके फिर इसको दोस्तों बैठाइए, यानी कि सीमा का कौन सा कलर होगा, अनीता का कौन सा, रोहन का कौन सा, दिनेश का कौन सा कलर होगा, ठीक है, ये आपको इसमें बताना है, ठीक है, कौन विवाहित है कौन विवाहित नहीं है, तो कौन किसका बेटा है, तो ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, और मैं आपको साथ में दो प्रश्न भी बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक विवाहित जोड़ा है, तो विवाहित जोड़ा दोस्तों इसमें कौन सा हो जाएगा, और एक रोहन से किस प्रकार संबंधित है, तो दोस्तों दिनेश और सीमा का, दिनेश और सीमा का ये विवाहित जोड़ा है, आप देख लेना, ठीक है। और रोहन सीमा से किस प्रकार संबंधित है, तो ये दोस्तों सीमा का बेटा होगा, ये बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए दोस्तों निम्नलिखित को बढ़ते क्रम में सजावें, तो यहाँ पे महासागर, नदी, कुआं, पोखर, समुद्र, तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आएगा कुआं, ठीक है, कुआं के बाद में आएगा दोस्तों पोखर, ये आएगा दूसरे नंबर पे, फिर आएगा दोस्तों नदी, ये तीसरे नंबर पे, फिर आएगा दोस्तों चौथे नंबर पे समुद्र और पांचवें नंबर पे महासागर, यानी कि तीन चार दो पाँच एक, तीन चार दो पाँच एक, बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है यहाँ पे 118 नंबर प्रश्न में देखिए श्रृंखला दी गई है दोस्तों, यहाँ पे बी ए बी खालिस्तान, बी फिर बी फिर डबल खालिस्तान फिर ए बी, तो दोस्तों यहाँ पे सीरीज बन रही है बी ए डबल बी वाली सीरीज, ठीक है, तो ये चार चार के जोड़े आप बना लीजिए, ठीक है, तो ये चार चार के जोड़े मैंने यहाँ पे बना दिए। तो यहाँ पे देखिए बी ए डबल बी, तो पहले में क्या आएगा बी, फिर ए, फिर बी, फिर बी, यानी कि बी ए डबल बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आगे देखिए, यदि प्लस का अर्थ भाग और इंटू का ये आपको यहाँ पे दे रखे हैं इनके क्रम सबके, तो अपने को बताना है कि कौन सा इसमें सही है। तो मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ दोस्तों, तो ये वाला क्रम है ये इसमें बिल्कुल सही है, आप इसके अक्षर है वो चेंज करके देख लीजिए। यहाँ पे दे रखे हैं अठारह प्लस छः भाग सात इंटू पाँच माइनस दो, तो इसको चेंज करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो अट्ठारह भाग छः इंटू सात माइनस पाँच प्लस दो बराबर अठारह। इसका राइट आंसर अठारह जाएगा। आप देख लेना इनके चिन्ह को चेंज करके मैंने यहाँ पे चिन्ह चेंज कर दिए हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, आगे देखिए 120 नंबर प्रश्न है, ये भी ऐसा ही प्रश्न है। यदि प्लस का अर्थ घटाना और माइनस का अर्थ गुणा और भाग का अर्थ जोड़ है तो इंटू का अर्थ भाग है, तो क्या अर्थ होगा यहाँ पे, तो 10 इंटू पाँच भाग तीन माइनस दो प्लस तीन दे रखा है, तो इसका सीधा सा राइट आंसर हो जाएगा वो है दस भाग पाँच प्लस तीन इंटू दो माइनस तीन, ये सीरीज बनेगी दोस्तों, ठीक है। और आप इसको सोल्व करोगे तो दो प्लस, देखिए पाँच, ये तो कट गया, दस में पाँच का भाग दे दिया तो कितना आ गया, तो सीधा सा इसमें दो आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे दो प्लस छः माइनस तीन यानी कि आठ में से तीन गए तो कितने बचे, पाँच, तो पाँच इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है, चार वर्ष पहले ए बी और सी की औसत आयु पच्चीस वर्ष थी। चार वर्ष पहले की बात हो रही है दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए पच्चीस को तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, पिचहत्तर, ठीक है। और पिचहत्तर यहाँ पे चार वर्ष पहले की बात हो रही है तो बारह और जोड़ लो, तो पिचहत्तर और बारह कितना होता है, सत्यासी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पाँच वर्ष पहले बी तथा सी की औसत आयु बीस वर्ष थी, तो यानी कि पाँच वर्ष पहले की बात हो रही है तो बीस इंटू दो कितना, चालीस, और दस और जोड़ लो इसमें कितना हो जाएगा, पचास, ठीक है, कितना हो जाएगा, पचास, ठीक है। अब सत्यासी में से अगर अपन पचास घटा देंगे तो अपने पास कितना बच जाएगा, सैंतीस बच जाएगा, तो सैंतीस वर्ष है एक ही आयु, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, तीन संख्याओं का औसत सतहत्तर है, पहली संख्या दूसरी संख्या की दोगुनी और तीसरी संख्या की तिगुनी, तीसरी संख्या की दुगुनी है, तो पहली संख्या क्या होगी। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सीधा सा सिंपल है कि तीन संख्याओं का औसत है वो कितना है, तो सतहत्तर से सतहत्तर को दोस्तों तीन से मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है, तीन से मल्टीप्लाई करोगे। फिर उसके बाद में देखिए पहली संख्या दूसरी संख्या से दो गुनी और दूसरी संख्या तीसरी की दो गुनी है, ठीक है। अब आप ऑप्शन उठा के देख लेना, ऑप्शन उठा के देखोगे तो राइट आंसर आ जाएगा इसका, वो है 132। पहली संख्या इसमें कितनी होगी, 132, ठीक है। तो पहली संख्या है वो दूसरी संख्या की दुगनी है, तो 132 इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो पहली संख्या कितनी हो जाएगी, 132, और दूसरी संख्या, दूसरी संख्या 132, ठीक है। और तीसरी संख्या है वो दोस्तों, दूसरी संख्या तीसरी संख्या की दोगुनी है, तो ठीक छियासठ फिर 132 ये हो जाएगा दोस्तों इसमें, ठीक है। तो 132 इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है, आगे देखिए रूट तीन अनुपात तीन का तृतीय घातीय अनुपात क्या होगा, तो इसका अनुपाती होगा दोस्तों देखिए रूट तीन, तीन रूट तीन अनुपात सत्ताईस, तो यानी कि एक अनुपात रूट तीन, तीन रूट तीन, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक अनुपात रूट सॉरी तीन रूट तीन, ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, आठ एवं बारह के तृतीयानुपात तथा चार एवं नौ के मध्यानुपात का अनुपात है, तो यहाँ पे दोस्तों देखिए आठ एवं बारह का तृतीय अनुपात कितना हो जाएगा, तो दोस्तों बी का स्क्वायर बटे ए, यानी कि दोस्तों बारह का स्क्वायर बटा आठ, यानी कि एक सौ चौवालीस बटे आठ, यानी कि कितना आ जाएगा इसका तो आ जाएगा अठारह, ठीक है। और चार एवं नौ का मध्यानुपात कितना हो जाएगा, तो रूट चार इंटू नौ, तो यानी कि छत्तीस, छत्तीस रूट छत्तीस के अंदर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए छः आ जाएगा इसका, तो अठारह अनुपात छः यानी कि तीन अनुपात एक इसका right answer A number option. Next है 125 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों एक शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल दूसरे शंकु के वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का तीन गुना है तथा दूसरे शंकु की तिर्यक ऊंचाई पहले शंकु की तिर्यक ऊंचाई से तीन गुना है, तो उनके आधारों का क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इक्यासी अनुपात एक, ठीक है। ये आप कर लेना इसको, मैं आपको बता देता हूँ, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए 126 नंबर प्रश्न है, 20 सेमी व्यास के एक गोलार्ध पर शंकु रखा गया है, ठीक है, और यदि शंकु के पेंदे का व्यास गोलार्ध के बराबर, गोलार्ध के व्यास के बराबर हो तो शंकु की ऊंचाई पेंदे के व्यास की दुगनी हो, तो दोस्तों तो दोनों पिंडों का सम्मिलित आयतन निम्न में से कौन सा होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 2000 पाई घन सेमी, ठीक है। इसमें दोस्तों देखिए शंकु का आयतन प्लस अर्धगोले का आयतन लगेगा, ठीक है, फिर इसको आपको ऊंचाई निकालनी पड़ेगी और ऊंचाई इसमें आ जाएगी चालीस सेमी, ठीक है। तो इसको सोल्व कर लेना फिर। ठीक उसी प्रकार दोस्तों 127 नंबर भी प्रश्न है, इसमें भी दोस्तों अपने को क्या करना है, इसमें भी दोस्तों पहले गोले का आयतन प्लस दूसरे गोले का आयतन प्लस तीसरे गोले का आयतन, ये करना है, ठीक है। और फिर दोस्तों बड़े गोले का क्षेत्रफल निकालना है और फिर बड़े गोले पर सोने का पानी चढ़ाने का खर्चा भी अपने को इसमें निकालना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ चौरासी रुपये, ठीक है। या आप प्रश्नों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इनको सोल्व कर लेना, ठीक है। 128 नंबर प्रश्न में देखिए, इसमें भी दोस्तों ऐसा ही है कि किसी परीक्षा में बावन प्रतिशत विद्यार्थी हिंदी और बयालीस प्रतिशत अंग्रेजी में फेल हुए, ठीक है। तो यदि सत्रह प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषय में फेल हुए तो कितने प्रतिशत विद्यार्थी दोनों में पास हुए? तो दोस्तों देखिए सीधा सा सिंपल सा है कि आप एक बार तो इनको जोड़ दो, किसको, बावन और बयालीस को जोड़ोगे तो दोस्तों कितना बच जाएगा? तो देखिए नौ और चौरानवे, और चौरानवे में से दोस्तों अगर अपन सत्रह निकालें तो कितना बच जाएगा? चौरानवे में से सत्रह निकाले तो कितना बचेगा? तो दोस्तों देखिए चौरानवे माइनस के सत्रह, तो चौदह और तीन यानी कि इसमें बचेगा दोस्तों सिक्सटी सेवन। कितना बचेगा? Sixty seven, sorry seventy seven, ठीक है, सेवेंटी सेवन बचेगा दोस्तों, ठीक है। अब सेव सौ में से सेवेंटी सेवन अपन घटा देंगे तो अपने पास कितना बच जाएगा? तेईस, तेईस प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषय में पास हुए हैं। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए, यदि किसी वस्तु का मूल्य बारह रुपये प्रति किग्रा से बढ़कर पंद्रह रुपये प्रति किग्रा हो जाए तो कितने प्रतिशत की कमी कर दी जाए कि खर्च अप्रभावित रहेगा? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों कुछ भी नहीं करना, एक माइनस बारह बटे पंद्रह इंटू सौ, यानी कि वृद्धि कितने की हुई है? तो तीन की वृद्धि हुई है। कितने की हो गई अब? तो इसमें पंद्रह, ठीक है, तो इंटू सौ काट लो आपस में, पाँच में सौ में पाँच का भाग दे दो तो कितना आ जाएगा? बीस प्रतिशत। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। एक सौ तीस नंबर प्रश्न है, साधारण ब्याज की दर से बारह सौ रुपये के तीन वर्ष और आठ सौ रुपये के चार वर्ष के ब्याजों का अंतर बीस रुपये है, तो ब्याज की वार्षिक प्रतिशत दर क्या होगी? तो दोस्तों इसमें ब्याज की वार्षिक दर के बारे में पूछा है, तो सीधा सा सिंपल सा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। इसमें कोई भी ज़्यादा हेकड़े लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑप्शन उठा के डायरेक्ट भी इसको कर सकते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो पाँच प्रतिशत इसमें ब्याज होगा, ठीक है। तो आप निकाल के भी देख लेना सीधा सा, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किसी धनराशि के पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का अंतर 122 है, तो वो धनराशि कौन सी होगी? तो दोस्तों ये भी आप ऑप्शन निकाल के इसको कर सकते हैं, ऑप्शन डायरेक्ट उठाइए और सोल्व करने लग जाइए। तो इसमें सोलह हज़ार इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है, किसी चक्रवर्ती ब्याज, सॉरी, किसी व्यक्ति ने चक्रवृद्धि ब्याज की दस प्रतिशत वार्षिक दर से पाँच हजार रुपये की धनराशि उधार ली। प्रत्येक वर्ष के अंत में उसने पंद्रह सौ रुपये वापस किए। तीसरे वर्ष की समाप्ति के पश्चात उसे कितनी धनराशि वापस करनी शेष रहेगी? तो यहाँ पे देखिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कितनी राशि, तो दोस्तों सोलह सौ नब्बे रुपये की राशि, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए 133 नंबर प्रश्न है, आठ आदमी या बारह लड़के किसी कार्य को 25 दिन में समाप्त कर सकते हैं, छह आदमी तथा ग्यारह लड़के इस कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेंगे? तो दोस्तों सीधा सा सिंपल है, यहाँ पे आठ आदमी बराबर बारह लड़के, एक आदमी बराबर यानी कि बारह बटे आठ बराबर तीन बटे दो लड़के, ठीक है। तो छः आदमी प्लस ग्यारह लड़के, छः आदमी प्लस ग्यारह लड़के, तो इसमें बनेगा छः इंटू तीन बटा दो प्लस ग्यारह, ठीक है। तो इसमें बीस लड़के यानी कि बारह इंटू पच्चीस बटे बीस, तो पंद्रह दिन में ये पूरा करेंगे दोस्तों। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। एक सौ चौंतीस नंबर प्रश्न है, किसी वस्तु को एक सौ चौवालीस रुपये में बेचने से उसके क्रय मूल्य के एक बटा सात के बराबर हानि होती है, यदि उसे एक सौ अड़सठ रुपये में बेचें तो लाभ या हानि होगी। तो दोस्तों इसमें क्या होगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसमें क्या होगा, तो न तो लाभ और न हानि होगी इसमें, तो B A sorry A number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, यदि बारह वस्तु, यदि बारह वस्तुओं का क्रय मूल्य नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हो तो लाभ प्रतिशत होगा। तो लाभ प्रतिशत दोस्तों कितना होगा, तो वो है साढ़े तैंतीस प्रतिशत। ए सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, आप एम एस वर्ड में किसी भी वर्ण की घात जैसे कि एक्स की घात फोर टाइप करना चाहते हैं तो निम्न विकल्पों में से आप किसे चुनेंगे, तो किसे चुनेंगे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सुपर स्क्रिप्ट को चुनेंगे। नेक्स्ट है, आर एफ आई डी का पूरा पूरा नाम क्या है, तो इसका पूरा नाम हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें रेडियो फ्रिक्वेंसी पहचान, ठीक है, यानी कि radio frequency identification, A number option right answer. Next है, निम्न में से कौन सा बैकअप फाइलों के लिए सच नहीं है?
तो कौन सा बैकअप फाइलों के लिए सच नहीं है? तो देखिए यह फाइलें हट जाती है जब कंप्यूटर बंद बंद कर दिया जाता है, तो ये गलत है दोस्तों, ठीक है। तो C number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए एक सौ उनचालीस नंबर प्रश्न है, शब्द यूजर इंटरफेस को संदर्भित करता है, तो ये करता है दोस्तों उपयोगकर्ता स्क्रीन पर क्या देखता है, यानी कि उपयोगकर्ता स्क्रीन पर क्या देखता है और वे इसके साथ संपर्क कैसे कर सकते हैं, तो D number option right answer. Next है, एक कंप्यूटर प्रोग्राम जो कि असेंबली भाषा को मशीन भाषा में परिवर्तित करता है, एक कंप्यूटर प्रोग्राम जो कि असेंबली भाषा को मशीन भाषा में परिवर्तित करता है, तो वो है दोस्तों आ, क्या है वो, तो वो है कंपेरेटर, ठीक है। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, कौन सा फंक्शन पंक्ति आंकड़ों को कॉलम आंकड़ों और कॉलम आंकड़ों को पंक्ति आंकड़ों में प्रदर्शित करता है, तो वो करता है दोस्तों ट्रांसपोज, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बेतार माउस एक उपकरण है जो विशिष्ट रूप से आ, किसका प्रयोग सिस्टम यूनिट से संप्रेषण करने के लिए उपयोग में लाया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इंफ्रारेड लाइट वेक्स। नेक्स्ट है, इंटरनेट है, तो दोस्तों इंटरनेट है ये कंप्यूटर का एक विश्वव्यापी वेब परस्पर नेटवर्क है जो कि आपस में संवाद करने के लिए एक सामान्य प्रोटोकॉल का उपयोग करता है। डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। एक सौ चौरानवे नंबर प्रश्न है, ई वाणिज्य जिसमें उपभोक्ता द्वारा श्री ई वाणिज्य जिसमें उपभोक्ता द्वारा शुरू की गई और व्यापारों को लक्षित की गई व्यावसायिक गतिविधि शामिल है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बी टू बी, यानी कि व्यापार टू व्यापार से उपभोक्ता। नेक्स्ट है, ब्रॉडबैंड कनेक्शन के लिए कम से कम कितनी ब्रेड विड्थ की आवश्यकता होती है, तो ये आवश्यकता है दोस्तों दो सौ छप्पन के बी पी एस, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन केट के लिए लिनक्स में असत्य है, तो यहाँ पे देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों फाइल हटाने के लिए डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये असत्य है। नेक्स्ट है, इको लिनक्स में किस हेतु इस्तेमाल किया जाता है, तो ये किया जाता है दोस्तों इनपुट की तरह, C number option right answer. Next है, कंप्यूटर जिस भाषा को समझता है उसे कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है दोस्तों मशीनी भाषा। नेक्स्ट है, कंप्यूटर चिप बनाने में क्या उपयोग होता है, तो इसमें उपयोग होता है दोस्तों सिलिकॉन का, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, कंप्यूटर की कीबोर्ड को किस युक्ति में क्लासीफाई करेंगे, तो ये करेंगे दोस्तों इनपुट में, ठीक है, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। ये दोस्तों पटवार भर्ती परीक्षा के लिए मॉडल पेपर नंबर तीन है वो समाप्त हो चुका है। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और थाने।
सोगन है अगर थे शेयर ना करो तो, ठीक है। अपने दोस्तों के पास में दोस्तों सबके पास शेयर करो इस वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।